हाय मेरे नौजवान ऊर्जावान, हमारे देश के प्यारे प्यारे होनहारों। तो आज हम लोग चैप्टर एस ब्लॉक में पढ़ने वाले हैं Anomalous behaviour of Lithium, अर्थात the sum of the properties of lithium differ from the properties of other metal of group 1A, मतलब अल्कली ग्रुप। तो कुछ तो कारण होगा, कुछ कारण है, उस कारण से कुछ प्रॉपर्टीज Lithium का अपने ग्रुप के अदर मेटल से अलग हो जाता है या अलग प्रॉपर्टीज शो करता है, जिसके कारण हम लोग ये कहते हैं कि Lithium शोज Anomalous behaviour। ठीक है, तो आप जानते हैं कि Alkali metals का जो फर्स्ट एलिमेंट है, अल्कली ग्रुप्स का जो फर्स्ट, फर्स्ट एलिमेंट Lithium है, और Lithium में क्या होता है, उसका साइज बहुत छोटा होता है due to smaller size of their atom and ion. Atom और आयन का साइज छोटा होता है। दूसरा, इसमें आयनाइजेशन एनर्जी, इसका आयनाइजेशन एनर्जी एक्सेप्शनली हाई होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर बहुत कम होता है। तीसरा, इसका इंटरमेटालिक बॉन्ड, मेटल मेटल के बीच में जो बॉन्ड होता है, इंटरमेटालिक बॉन्ड हाई होता है। इसमें एम्प्टी डी ऑर्बिटल नहीं होता, जानते ही हैं डी ऑर्बिटल कहाँ से, थर्ड सेल से शुरू होता है, थर्ड ऑर्बिट शुरू होता है, यहाँ केवल दो ही ऑर्बिट होता है, तो इसमें एम्प्टी डी ऑर्बिटल यानी नॉन अवेलेबिलिटी डी ऑर्बिटल्स होता है। और due to smaller size of Li plus ion, इसका polarising पावर बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण आपको पता ही है कि the most of the halides, the most of the compounds of the lithium mainly halides are covalent nature while other is ionic nature. तो चार पांच मोटा मोटी कारण है क्या Lithium का Anomalous प्रॉपर्टीज या Anomalous बिहेवियर शो करने का, वो कौन सा कारण है? तो रीजन हम लोग लिखते हैं, रीजन, रीजन है भैया, आपको पता है एक ही घर में यदि चार भाई हैं, ठीक है, तो तीन गो भाई का प्रॉपर्टीज सेम होता है, एक का एक्सेप्शनली ऐसा हो जाए जो बिल्कुल एक्सपेक्टेशन से बिल्कुल अलग है, तो उसके पीछे कुछ ना कुछ तो कारण होता है भैया जो उसको बागी बना देता है। तो चलिए, why the lithium become बागी इन अमंग द Alkali metal. तो पहला कारण इसका कहता है कि, कि इसका Lithium का जो ये है very small, very small size of Li atom and its ion. Its ion मतलब Li plus. पहला, अब Lithium के एटम और उसके आयन का साइज माने Li या Li plus का साइज एक्सेप्शनली क्या होता है, जी हाँ छोटा होता है। दूसरा, high, high ionization energy, high ionization energy and low electropositive character, electropositive nature, ठीक है सर। तीसरा, नॉन अवेलेबिलिटी, हाँ जी, of d orbital, d orbital, d orbitals in valence shell, बाहरी सेल में, वैलेंस सेल, वैलेंस सेल में एम्प्टी डी ऑर्बिटल, जी हाँ, नहीं होता है, ठीक है। चौथा, ये तीन तो आप जानते ही हैं, और चौथा आप जानते हैं strong intermetallic bond, intermetallic metallic bond, bonding, metal metal के बीच में, यानी L I plus L I plus के बीच में जो मेटालिक बॉन्ड होता है स्मॉल साइज के कारण क्या होता है, जी हाँ, मजबूत होता है। और पांचवा और लास्ट कारण है high polarising power, high polarising power, polarising power, power of L I plus, ठीक है। ये पांच रीजन है जिसके कारण ये Anomalous Properties, peculiar properties show करता है। तो वो प्रॉपर्टीज कौन है उसको हम लोग थोड़ा सा देखें, ठीक है सर। तो वो प्रॉपर्टीज यानी Anomalous बिहेवियर या Anomalous Properties कौन है, तो उसको हम लोग देखें, बिहेवियर यानी प्रॉपर्टीज। तो देखिए सर क्या है, पहला प्रॉपर्टीज यही है कि Lithium, Lithium क्या होता है, हार्ड होता है, जबकि अदर Alkali मेटल या metals are generally soft. Lithium का melting point एक्सेप्शनली बहुत ज़्यादा होता है respect of other Alkali metals. तीसरा, Lithium आप जानते ही हैं, जब एयर में एक्सपोज करते हैं, हवा में एक्सपोज, जब आप ऑक्सीजन के साथ जलाते हैं, मेन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करते हैं तो oxide बनाता है, जबकि अदर पेरोक्साइड या सुपर oxide बनाता है। Lithium एक अकेला एलिमेंट है जो डायरेक्टली Nitrogen से कंबाइन करता है इन एयर में टू form Nitride, बल्कि अदर Alkali मेटल कुर्सी लगा के बैठा रहता है, मतलब कुछ नहीं करता है, ठीक है। तो बहुत सारा कारण है, तो हम लोग लिखते चलते हैं और देन डिस्कस करते चलते हैं। तो पहला क्या है, Lithium, Lithium बोलिए इज हार्डर, हार्डर बाहर हार्डर वाइल, जबकि other Alkali metal, other Alkali metal, Alkali metals are, जी हाँ, क्या है, मुलायम होता है, ठीक है। दूसरा प्रॉपर्टीज है Lithium, Lithium have high M P B P, high, high M P and B P than other, other Alkali metal, यानी थोड़ा सा एक्सेप्शनली ज़्यादा होता है, इसलिए यहाँ अदर Alkali मेटल, इसलिए हम लोग इसका चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तीसरा क्या होगा, जी हाँ बताइए। तीसरा तो बहुत सारा है, देखिए तीसरा आप लिखिए कि Lithium, Lithium react, react with oxygen, oxygen to form, to form normal oxide, normal oxide, while, while other, other metal, other alkali metal की होगा, other alkali metal, alkali metals form क्या क्या चीज, फॉर्म पेरोक्साइड। क्या होता है पेरोक्साइड जानता ही है, and, and super oxide, super oxide. चलिए चौथा बताइए, चौथा बताइए सर। Lithium का रिएक्टिविटी कम होता है due to high ionization energy. Lithium is less reactive while other alkali metal काफी रिएक्टिव होता है। Lithium, lithium is less reactive while other, while, while other लिखना है, other alkali metal, alkali metal are more reactive. चलिए ये बात हो गया। और बताइए, हम्म, lithium, lithium combined, combined with, combined with nitrogen, nitrogen, जी हाँ नाइट्रोजन कहाँ का, एयर के nitrogen, to form, to form nitride, nitride while other alkali metal भैया, other, while other, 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 other alkali metal don't, हाथ खड़ा कर देता, अदर अल्कली मेटल्स ऐसा नहीं करता है। तो चलिए ऐसा अल्कली मेटल करता है, कैसा करता है, जी हाँ Lithium Nitrogen से कंबाइन करके एल आई थ्री एन, देखिए ये एल आई थ्री एन यानी Lithium Nitride बनाता है। तो चलिए इसको आप कॉपी कीजिए, तो चलिए इसको मिटाइए और हम लोग कुछ और प्रॉपर्टीज़ का डिस्कशन करते हैं। तो देखिए जब Lithium को आप पानी में डाले थे तो क्या होता था, बेचारा स्लोली स्लोली रिएक्ट करता था, उसको बोलते हैं जेंटली रिएक्ट करता है। जबकि अदर अल्कली मेटल को आप पानी में डालते हैं तो विगोरसली यानी वायलेंटली रिएक्ट करता है, due to release of hydrogen आग लग जाता है, जिसको बताते हैं कि पानी में आग लग गया। जी हाँ, तो पानी में आग नहीं लगता है due to release of hydrogen, और हाइड्रोजन में आग लगने के कारण ऐसा महसूस होता है। तो Lithium, Lithium क्या है sir, react, react gently, gently while, while other alkali metal, metal क्या चीज, भीगो, vigorously, रसली विथ वाटर। ये भी पॉइंट नॉर्मल बातें हैं, ठीक है। चलिए सातवां पॉइंट नॉर्मल बातें और कर ले कि L I H, lithium hydride, L I H is more stable, more stable than, than hydride, hydrides of other alkali, alkali metal. ये भी समान बातें हैं, इसको भी आप ध्यान में रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा देखिए halides of lithium, lithium halides, lithium halide, halides क्या है, आर जनरली, जनरली क्या है, Covalent compound, covalent compound, compound दस, दस easily, easily, easily dissolve in, dissolve, dissolve in organic solvent, organic solvent, organic solvents, while, while other metal halides are ionic compound, ionic compound and insoluble, insoluble in organic solvent, organic solvent. ठीक है, नौवां पॉइंट आप लिख सकते हैं L I C L get easily hydrated, hydrated कैसे, L I C L two S two hydrated, ये Lithium का जो क्लोराइड है हाइड्रेटेड हो जाता है, जबकि while other alkali metal, alkali metal chloride, chloride don't, don't get hydrated, ठीक है, वो हाइड्रेटेड नहीं होता है। चलिए ये हो गया। और देखिए दसवां पॉइंट आप यह याद रखिए कि L I two O and N A L I O H, L I O H ये बेसिक है लेकिन ये वीक बेस है, वीक बेस, बेसिस है, while Oxides and, and hydroxide, hydroxides of alkali metal, alkali metal, metal are strong base. तो ये भी पॉइंट, अ, साधारण पॉइंट ही है। तो चलिए इसको एक मिनट में कॉपी कीजिए आप। तो चलिए इसको आप कॉपी कर लीजिए। हाँ जी, तो अब ज़रा देखिए जो ये नेक्स्ट दो हम लोग इसका Anomalous प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे वो मेनली ही याद रखना है आपको, ये सब साधारण बात। तो 11 में देखिए क्या है, कहता है कि Lithium का हाइड्रोक्साइड जानते ही है बेसिक नेचर होता है, उसको गर्म कीजिएगा तो बेचारा टूट जाता है, डिकम्पोज हो जाता है, जबकि अदर Alkali मेटल का हाइड्रोक्साइड नहीं टूटेगा। Alkali मेटल के carbonate को आप हीट कीजिएगा तो टूट जाएगा, ए, Lithium के carbonate को हीट कीजिएगा टूट जाएगा, अदर Alkali मेटल के carbonate नहीं टूटता है। Lithium के Nitride और अदर Alkali मेटल को Nitride को आप गर्म कीजिएगा तो दो सब टूटता है, लेकिन अलग-अलग प्रोडक्ट बनाता है, ठीक है। और चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Lithium don't react with Ethyne यानी एसिटिलीन से, जबकि अदर Alkali मेटल Ethyne या एसिटिलीन से रिएक्ट करके एसिटाइलिट्स बनाता है। तो ये चार पॉइंट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आप 11 क्या लिखिए कि Lithium, Lithium hydroxide, hydroxide decomposed, decomposed, decomposed on heating while other, other alkali, other alkali metal, other alkali metals don't. देखिए कैसे टू एल आई ओ एच को यदि आप हीट कीजिएगा तो L I two O plus H two O, देखिए ये बना दिए। आप नेक्स्ट देखिए Lithium Carbonate, Carbonate क्या है, L I two C O three decomposed, decomposed on heating while other alkali metal, other alkali metal don't. कैसे two L I two C O three इसको आप यदि गर्म कीजिए, ठीक है, तो L I two O plus C O two, हम्म, ये हीट करने पर ऐसा होता है, जबकि दूसरे मेटल के आप carbonate को गर्म कीजिएगा तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। कोई प्रोडक्ट यहाँ N A K R B C S ऐसा क्या होगा, तो आपको ये ध्यान में रखना है। तीसरा रखना है कि Lithium, Lithium nitrate and other alkali metal, alkali metal nitrate decomposed, decomposed on heating to form, to form, to form, हाँ फॉर्म है, बनाता है, हाँ, to form different product, different, different product, दोनों का प्रोडक्ट अलग-अलग होता है, ठीक है। कैसे होता है तो आप देखिए, Lithium क्या करता है, oxide, यहाँ देखिए, यदि आप नज़र आ रहे हैं, देखिए, हम्म, चलिए ठीक, तो ठीक है, नज़र आ रहा है। तो देखिए four L I N O three, हम्म, इसको यदि आप हिट करते हैं तो two L I two O plus four N O two plus O two, देख लीजिए क्या बना रहा है, oxide बना रहा है और ऑक्सीजन निकल रहा है, तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बना रहा है। जबकि दूसरे किसी मेटल्स के M N O three other alkali metal के Nitrate को यदि गर्म कीजिए तो नाइट्राइट बनाता है, नाइट्राइट बनाता है और ऑक्सीजन गैस इवॉल्व करता है। देख रहे हैं, तो ये ध्यान में रखना है, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। क्या Alkali metal, ये पॉइंट सबसे ज़्यादा ध्यान में रखना है कि alkali metal nitrate whenever heating to give their oxide and release O two and N O two gas, while rest of other nitrate जहाँ N K R B C S ये है, उसको यदि आप गर्म कीजिएगा तो ये क्या बनाता है, नाइट्राइट, नाइट्राइट, ये क्या है, Nitrate है, तो ये अलग-अलग बनता है। और चौथा जो इसमें, चलिए इसको हो गया, हम्म, तो चौथा जो इसमें पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि नहीं, चौथा नहीं, मैं नेक्स्ट जो है कि Lithium, Lithium don't react, react with ethyne. Ethyne का मतलब जानते हैं क्या चीज़, acetylene, while other alkali metal, metal form, form acetylides. जैसे यदि आप देखिए सर, यदि आप ये देखिए एसिटिलीन है, ये एसिटिलीन है, यदि इसको आप React कराइएगा किससे, सोडियम से, या इसको आप सोडियम से रिएक्ट कराइए या लिक्विड अमोनिया से रिएक्ट कराइए, डिफरेंट तरीके से आप इसको रिएक्ट कराने पर आपका जो प्रोडक्ट बन-, जो प्रोडक्ट बनेगा वो अलग-अलग बनेगा। जरा देखिए यहाँ, यहाँ टू एन ए ले लिए, देखिए यहाँ, यहाँ लिक्विड एन एच थ्री ये कैटलिस्ट की तरह काम करेगा। तो देखिए यहाँ से ये सब निकल जाएगा। तो ये देखिए N A plus ionic compound होगा, ये ट्रिपल बॉन्ड देखिए प्लस, ये एन ए प्लस देखिए, और ये हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगा। तो ये क्या है, di sodium, di sodium, sodium acetylide. तो देखिए यहाँ सोडियम या फिर कोई भी यहाँ के बदले आप यहाँ एम ले लेते हैं, यानी यहाँ पोटेशियम को कराएँगे तो रबीडियम कराएँगे सब बनाएगा, लेकिन यहाँ Lithium नहीं रिएक्ट करके, नहीं रिएक्ट करके क्या चीज़ एसिटाइलिड नहीं बनाता है, यानी Lithium रिएक्ट नहीं करता है Ethyne से। तो ये चार पॉइंट जो लास्ट वाला हम लोग देखे हैं, कौन, हाइड्रोक्साइड, Lithium का हाइड्रोक्साइड को गर्म करते हैं टूट जाता है, अदर Alkali मेटल नहीं टूटता है। Lithium के carbonate टूट जाता है, अदर Alkali मेटल के carbonate नहीं टूटता है। Lithium के Nitrate और अदर मेटल का Nitrate दोनों टूटता है, लेकिन दोनों का प्रोडक्ट अलग-अलग बनता है। यानी किसमें, which of following nitrate give oxygen gas, यदि ये क्वेश्चन पूछता है तो आप जानते हैं किसके टिक लगाएँगे, Lithium में, Lithium के Nitrate देखिए ऑक्सीजन गैस रिवॉल्व, नहीं, which of following nitrate give their oxide on heating, which of following nitrate give their oxide on heating, तो केवल कौन देता है, जी हाँ Lithium oxide में टूटता है, रेस्ट सब जो अदर Alkali मेटल है वो Nitrate नाइट्राइट में टूटता है, और ऑक्सीजन गैस तो सब रिलीज करता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेकिन इसमें से एक पॉइंट पर हम डिस्कस करना चाहेंगे कि पंद्रहवां पॉइंट हम बना सकते हैं कि Lithium का जो स्मॉल साइज होता है, ये स्मॉल साइज के कारण स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट हो जाता है, आपको पता ही है, in aqueous state they become strongest reducing agent, है ना। उसका कारण क्या है, स्मॉल साइज होना, और स्मॉल साइज के कारण स्मॉल साइज होगा, स्मॉल साइज आयन, यदि आयन का स्मॉल साइज होगा, ठीक है, मान लीजिए हम Li+ का ही बात करें, जितना ही साइज छोटा होगा, हम्म, जितना ही मेटल आयन का साइज छोटा होगा तो क्या होता है आपको पता है, स्मॉल साइज होने से उसका क्या होगा, इसका polarising पावर ज़्यादा, ये सब तो जानते ही हैं। इसका क्या होगा, high, high enthalpy of hydration होता है, high enthalpy of hydration, enthalpy of hydration समझ रहे हैं, होता है, यानी इसका मतलब क्या है, more tendency, more tendency, tendency to get hydrated, hydrated, ये हो गया, यही बात हो गई। इसमें और बात ध्यान में रखना है कि जितना ही साइज छोटा होगा, हम्म, ग्रेटर या लार्जर, लार्जर इज इट्स, देखिए hydrated, hydrated ionic radius, ionic radius, hydrated ionic radius बड़ा होगा। साइज छोटा होगा तो हाइड्रेटेड आयनिक रेडियस क्या होगा, बड़ा होगा। और उतना ही देखिए, उतना ही देखिए उसका क्या है, उसका मोबाबिलिटी है ना, क्या हो जाएगा, मोबाबिलिटी, मोबाबिलिटी ऑफ आयन, उस आयन का मोबाबिलिटी उतना ही कम जाएगा, ठीक है। हम्म, यानी जितना ही स्मॉल साइज होगा एक्वस स्टेट में, एक्वस स्टेट में उसका मोबाबिलिटी उतना ही घट जाएगा। तो देखिए क्या हो गया है, कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी ऑफ आयन उतना ही कम जाएगा। यानी कहने का मतलब है आयनिक रेडियस, देखिए आयनिक रेडियस क्या है, Li प्लस से बड़ा N A plus, N A plus से के प्लस, के प्लस से बड़ा R B plus, R B plus से सी एस प्लस, ठीक है। लेकिन हाइड्रेशन, हाइड्रेशन इंथैल्पी क्या है ये आप जानते हैं, Li plus, N A plus, K plus, R B plus, C S plus, ये नॉट, ये दोनों बात आप जानते हैं। तीसरा बात देखिए, ionic, hydrated ionic radius, hydrated ionic radius, ionic radius, hydrated ionic radius, देखिए इससे और इसमें मिला करके देखिए उल्टा है रिलेशन, यानी Li प्लस का सबसे ज़्यादा होगा देन Na प्लस, यानी जितना ही उसका साइज छोटा होगा उतना ही उसका हाइड्रेटेड आयनिक रेडियस बड़ा होगा, जितना ही उसका साइज छोटा होगा हाइड्रेटेड आयनिक रेडियस ज़्यादा होगा। तो इसका मोबाबिलिटी, मोबाबिलिटी या कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी ऑफ आयन क्या होगा, उल्टा हो जाएगा। जितना बड़ा होगा, बड़ा होगा भारी होगा, हाँ बड़ा होगा भारी होगा तो इसका मोबिलिटी कम जाएगा, तो जितना ही छोटा होगा उतना ही अच्छा होगा, यानी मोबिलिटी या कंडक्टिविटी उल्टा हो जाएगा। देखिए ऐसा हो गया, देखिए ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये क्या मतलब है, छोटा हो जाने से क्या होगा, इसको देख लीजिए। देखिए ए डाई यहाँ एन ए, मान लीजिए कि इसको मिटा रहे हैं, मिटा दे, मिटा दे, मिटा दे, हाँ ये देखिए बता रहे ये रहे, इसको भी मिटा दे, मिटा दे, यहाँ चलिए देखिए कहता है कि Li प्लस है, एन ए प्लस है और के प्लस है, देखिए तो जितना ये छोटा होगा उतना ही देखिए ये, ये water molecules, large number of water molecules को ये क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। Large number of water molecules को लंबे दूरी तक ये क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल्स को क्या करेगा, large number of water molecules को ये क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। Large number of water molecules को देख रहे हैं, large number of water molecules को ये अट्रैक्ट करेगा, ये हाइट है। तो इसका देखिए आयनिक रेडियस देख रहे हैं, इसका यदि ये रेडियस देखिए, आयनिक रेडियस इसका क्या होगा, बड़ा हो जाएगा, हम्म, यानी ये भारी हो जाएगा। तो इसका मोबाबिलिटी क्या होगा, मोबाबिलिटी, मोबाबिलिटी लेस होगा। लेस मोबाबिलिटी क्यों होगा, क्योंकि ये स्मॉल साइज है, हाई स्ट्रांग पॉजिटिव फील्ड है Li+ में, तो large number of positive ion, मतलब पॉजिटिव आयन का मतलब, ए, large number of negative ion, negative ion यहाँ क्या वाटर का ओ, ओ इस पर क्या माइनस चार्ज होगा, ये माइनस चार्ज होगा, इसको अट्रैक्ट करेगा, वाटर मॉलिक्यूल्स के इस साइज को अट्रैक्ट करेगा, large number of two molecule को अपनी ओर गेदर करके रखेगा, जिसके कारण हम कहते हैं कि इसका हाइड्रेटेड फॉर्म में इसका जो रेडियस होगा, हाइड्रेटेड रेडियस होगा, ये तो अब जैसे कहिए यही, यही रेडियस जोड़ लीजिए, हाइड्रेटेड फॉर्म इसका रेडियस हो बड़ा हो जाएगा, तो बड़ा हो जाएगा तो ये भारी हो जाएगा, भारी हो जाएगा मतलब इसका मोबिलिटी कम हो जाएगा, मोबिलिटी कम जाएगा तो कंडक्टिविटी भी कम जाएगा, ठीक है। और इधर देखिए ये छटकुनिया सब ऐसे ही देखिए, मान लीजिए एन ए प्लस में है, ये अट्रैक्ट करेगा लेकिन कम वाटर मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट करेगा और बहुत कम दूरी तक वाटर मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट करेगा। देख रहे हैं ये चूंकि इसका पावर कम है तो ये, अ, एक तो कम नंबर वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करेगा और दूसरा देखिए एक तो कम नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करेगा, साथ साथ इसका जो अट्रैक्शन का जो डिस्टेंस होगा वो भी कम होगा। कम नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करेगा, साथ साथ जो अट्रैक्ट करने का जो ये डिस्टेंस है किसका, केटायन और वाटर के ओ माइनस के बीच का जो डिस्टेंस है वो भी कम दूरी तक वाटर मॉलिक्यूल को खींच पाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये रेडियस इसके तुलना में क्या होगा, ये छोटा होगा। वैसे ही के में और कम नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करेगा तो ये रेडियस क्या होगा, और छोटा हो जाएगा। तो जितना छोटा हो जाएगा, छोटा होगा, छोटा होगा मतलब रेडियस छोटा होगा, रेडियस छोटा होने का क्या मतलब, less number of water molecule attract करेगा, तो less number of water molecule attract करने के कारण ये हल्का होगा, हल्का होगा तो मोबिलिटी ज़्यादा होगा, तो कंडक्टिविटी ज़्यादा होगा। किसका, इधर, यानी जितना केटायन का साइज बड़ा होगा मोबिलिटी ज़्यादा होगा, कंडक्टिविटी ज़्यादा होगा। जितना केटायन का साइज छोटा होगा large number of water molecule attract करेगा, तो हाइड्रेटेड फॉर्म में इसका रेडियस, आयनिक फॉर्म में हाइड्रेटेड आयनिक का रेडियस बड़ा होगा, मोबिलिटी कम होगा, कंडक्टिविटी कम होगा। तो this is your all about the Anomalous properties या Anomalous behaviour of Lithium. तो इतना काफ़ी है, आप इसको समझ गए होंगे। तो चलिए आज की मुलाकात को यहीं समाप्त करते हैं और इस आशा में कि चलिए जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।